अभियान चलाए, कब चलाए, कितने लोग सदस्य बने हैं? अरे सदस्य तो उस पार्टी का बनेगा ना जिस पार्टी के प्रति लोगों का की आस्था बढ़ेगी, विश्वास बढ़ेगा, जिसके नेतृत्व में जो है लोग आस्था व्यक्त करेंगे। तो इनके नेतृत्व में आस्था अगर व्यक्त करते तो तीन नंबर की पार्टी कैसे होती? आज nitish kumar जी का चेहरा जो है इतना बदरूप हो गया है कि आप यकीन मानिए अब bihar की जनता इसने बर्दाश्त करने नहीं जा रही है। जनता ने तो पहले ही नकार दी, अब ये जुगाड़ू मुख्यमंत्री हैं, जुगाड़ करके मुख्यमंत्री बन गए। इससे जनता का विश्वास नहीं जीता जा सकता है ना। और
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं आपके साथ अभिजीत सिंह। हमारे साथ बात करने के लिए लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रदेश के मुख्य प्रवक्ता राजेश भट्ट जी हैं। राजेश भट्ट जी, jdu का जो पार्टी फंड में करोड़ों रुपया का निवेश हुआ है, तो उसको आप कैसे देख रहे हैं?
ये तो बड़ा चौंकाने वाली खबर है। आप समझ सकते हैं कि प्रदेश में, प्रदेश की जनता जो है पूरी तरह जिस पार्टी को नकार दिया है, पार्टी को तीन नंबर पर पहुंचा दिया है, आज सरकार की जो हालत है वो महसूस की जा सकती है कि लोगों का आकर्षण अब कितना रह गया है इस सरकार के प्रति, लोगों का विश्वास क्या रह गया है। ऐसे में कहना कि हमारा पार्टी फंड अप्रत्याशित बढ़ रहा है तो ये तो बेहद हास्यास्पद है। इसकी जांच होनी चाहिए, कौन डोनर है इनके, कहां से पैसा आया है। हो सके अपने राजनीतिक रसूख और सरकारी रसूख का इस्तेमाल किया गया हो इस फंड अरेंजमेंट में। आप समझ सकते हैं कि ये पार्टी तीन नंबर की पार्टी हो गई है प्रदेश में, और कहते हैं कि हमारे प्रति आस्था और विश्वास बढ़ा है। आज साहब नेताओं की का अभाव हो गया है, आपस में सिर फटौल हो रहा है पूरे पार्टी में। पार्टी कई खंडों में विभाजित है और पार्टी फंड की बात करते हैं लोग। ये जांच का विषय है और जांच होना भी चाहिए इस पर कि कौन है इनका डोनर, कहां से वो पैसा आ रहा है। आरसीपी टैक्स का नाम आपने सुना होगा ना, आरसीपी टैक्स में भी इतना अप्रत्याशित वृद्धि नहीं हुई थी, तो अभी कौन टैक्स वसूला जा रहा है जिसके कारण जो है इस अप्रत्याशित वृद्धि को देखा जाए? ये तो दुर्भाग्य है।
तो उनका का, उनका कहना है कि हम सदस्यता अभियान से इस तरह के इतने पैसे आए हैं।
अरे नेता शामिल नहीं हो रहे हैं, नेताओं को भगाया जा रहा है और सदस्यता अभियान चल रहा है। आप बताइए ना कि कहां से सदस्यता अभियान चला है, कब चला है, कितने लोग सदस्य बने हैं।
अरे सदस्य तो उस पार्टी का बनेगा ना जिस पार्टी के प्रति लोगों का की आस्था बढ़ेगी, विश्वास बढ़ेगा, जिसके नेतृत्व में जो है लोग आस्था व्यक्त करेंगे। तो इनके नेतृत्व में आस्था अगर व्यक्त करते तो तीन नंबर की पार्टी कैसे होती? आज nitish kumar जी का चेहरा जो है इतना बदरूप हो गया है कि आप यकीन मानिए अब bihar की जनता इतने बर्दाश्त करने नहीं जा रही है। जनता ने तो पहले ही नकार दी, अब ये जुगाड़ू मुख्यमंत्री हैं, जुगाड़ करके मुख्यमंत्री बन गए। इससे जनता का विश्वास नहीं जीता जा सकता है ना। और सदस्यता अभियान, सदस्यता अभियान इन्होंने कब चलाया, कितना सदस्य बने हैं, इसका प्रगति रिपोर्ट जारी करें। देखिए, ये सब चोचलेपन कहने की बात है। आप यकीन मानिए, ये सरकारी रसूख के बल पर धन की अगर उगाही हुई होगी तो इसको मैं मान सकता हूं, और वो हो भी रहा है। पहले आरसीपी टैक्स वसूला जाता था, अब हो सके ललन सिंह जी टैक्स वसूल रहे होंगे, उपेंद्र कुशवाहा जी वसूल रहे होंगे। यह अप्रत्याशित वृद्धि तो ऐसे ही हो सकता है, स्वाभाविक नहीं है। ऐसा होना स्वाभाविक नहीं है, इसलिए कि जनता का विश्वास इन पर पूरी तरह जो है खत्म हो गया है। पूरे सरकार पर भरोसा उठ गया है लोगों का। bihar की जनता आज त्राहिमाम की स्थिति में है। इस बात से समझा जा सकता है कि सदस्य क्या बनेगा इस पार्टी का। कोई अभी तो नेताओं की भगदड़ मची हुई है। आप देखेंगे आने वाले चुनाव में इनके आधे से ज़्यादा नेता दूसरे पार्टी में शामिल हो जाएंगे। अरे सदस्यता अभियान तो हमारा चल रहा है, प्रदेश भर में सदस्यता अभियान चल रहा है, आजीवन सदस्य लोग बन रहे हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री चिराग पासवान जी का जो bihar फर्स्ट और बिहारी फर्स्ट का विजन है, हमारे पार्टी के संस्थापक जिन्होंने bihar का एक विकसित bihar का सपना देखा था, पद्म भूषण स्वर्गीय रामविलास पासवान जी ने, उस bihar के सपनों के साथ लोग शामिल हो रहे हैं और खुलेआम सदस्यता अभियान चल रहा है पूरे प्रदेश भर में, इसकी गूंज सुनाई दे रही है, तो इसको सदस्यता अभियान कहा जाता है। किस बंद कोठरी में सदस्यता अभियान चला रहे हैं आप, जाहिर करेंगे? किस अखबार में प्रकाशित हुई है, किस जिले में सदस्यता अभियान की खबर चली है, इस पे जवाब दें। jdu के एक भी मंत्री इस पर बोलने से इनकार कर देंगे, मैं आपको यकीन दिला रहा हूं।
ये थे हमारे साथ लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रदेश के मुख्य प्रवक्ता राजेश भट्ट जी। उन्होंने साफ तौर पर बताया है कि जिस तरह से jdu के जो ग्राफ बढ़ी है पार्टी फंड का, वो जांच का विषय है। ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहे news4Nation के साथ। नमस्कार।